बॉलीवुड में मेगा स्टार अमिताभ बच्चन जब भी किसी मौके पर नजर आते हैं, बॉलीवुड से हटकर जब उनका कामकाज समाज के लिए होता है और साथ-साथ में सामाजिक कार्यों में जब वो शामिल होते हैं तो उनका अंदाज बिल्कुल अलग होता है। अमिताभ बच्चन का दबदबा ना सिर्फ बॉलीवुड इंडस्ट्री में है बल्कि राजनीतिक चेहरों के बीच है और साथ में भारत देश के प्रगति की ओर बढ़ाने वाले योजनाओं की ओर है। स्वच्छता अभियान से लेकर स्वच्छ भारत अभियान से लेकर जो इसे लेकर चलाई गई योजनाओं की बात की जाए तो हाल ही में अमिताभ बच्चन नितिन गडकरी और दिया मिर्जा के साथ नजर आए एक मौके पर जहां पर सिद्धार्थ मल्होत्रा भी स्पॉट किए गए थे। बॉलीवुड की यंग स्टार्स और राजनीतिक चेहरों के बीच अमिताभ बच्चन ने जब वहां शिरकत की तो अमिताभ बच्चन ने सभी के बीच डिप्रेशन जैसी गंभीर बीमारी को लेकर अलर्टनेस पर बात करते हुए अपनी तरफ से रिएक्शंस दिया। अमिताभ जो खुद भी तमाम बीमारियों से ग्रसित हैं, जिन्हें हेपेटाइटिस की वजह से, हेपेटाइटिस बी पेशेंट के ब्लड को वजह से उनके अंदर काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स रही। अमिताभ बच्चन जो फिल्म कुली के सेट पर काफी ज्यादा एक्शन की वजह से तकलीफ झेल चुके थे। अमिताभ बच्चन जो कि अस्थमा पेशेंट भी हैं, अमिताभ बच्चन जिनके 25% लीवर के सही होने की खबर बिल्कुल उन्होंने खुद ही दी थी, जिनका 75% लीवर डैमेज हो चुका है। वो अमिताभ बच्चन तमाम बीमारियों के अलावा डिप्रेशन जैसी बीमारी को लेकर क्या राय रखते हैं, अपने दर्द भरी बीमारियों को लेकर हर जगह 76 साल की उम्र में पहुंचने वाले अमिताभ बच्चन ने तमाम बातें की, साथ ही साथ में बॉलीवुड एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा का भी उन्होंने दिल जीत लिया। यकीन नहीं करेंगे आप तो हमारे इस प्रोग्राम में स्वच्छाग्रह कैंपेन को लेकर जब अमिताभ बच्चन नजर आए तो उन्होंने खुद ही क्या-क्या कहा, आपको हमारे इस प्रोग्राम के स्पेशल रिपोर्ट के जरिए रूबरू कराएंगे उस खास मौके से। तो चलिए बिना इंतजार किए हुए ले चलते हैं आपको खास रिपोर्ट की तरफ।
जी हाँ, इस खास वीडियो में आप सुनेंगे किस तरह से बॉलीवुड के मेगा स्टार अमिताभ बच्चन ने बात की है डिप्रेशन को लेकर। जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने अपनी तकलीफ भी बयां की। तमाम बीमारियों से जूझ रहे हैं अमिताभ बच्चन, एक नहीं दो नहीं कई प्रकार की बीमारियों से अमिताभ बच्चन 76 साल की उम्र में ग्रसित हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इस तरह के इवेंट में पहुंच जाते हैं। ये खास मौका था स्वच्छता अभियान को लेकर, जिसे स्वच्छता ग्रह के कंपेन के नाम से जाना जा रहा है। तो दिया मिर्जा से लेकर नितिन गडकरी जहां पहुंचे, वहां अमिताभ बच्चन ने भी इस कंपेन को, इस खास कार्यक्रम को सपोर्ट किया और इस मौके पर अमिताभ बच्चन ने तमाम बातें भी की। सुनिए जरा अमिताभ बच्चन से क्या-क्या बातें सामने आई।
हैं, स्वच्छ भारत की बात करते हैं तो उसमें मेंटल हेल्थ कहाँ से आ जाती है, उसका क्या अर्थ हुआ इस बातचीत में? अर्थ है और बहुत अहम भूमिका भी है।
सबसे पहली बात तो मैं ये बता दूं कि भारत विश्व की depression कैपिटल है। ये इतनी बड़ी समस्या है और अमूमन ये मान लिया जाता है कि अगर कोई आदमी हंस खेल रहा है, खुशी खुशी एक दूसरे से बात कर रहा है, तो वो उसके साथ सब ठीक है। सब ठीक नहीं है। और
He feels he is the cause of all the problems in the family. He feels hopeless, useless and worthless, and sometimes he feels that it's better dead than alive. Sometimes there are rare symptoms, Amitabh ji, that is pain across the body, tiredness across.
Yeah, so that's, there may be several reasons why I don't want to go to work in the morning, and that may not be depression.
Yes.
<laughs> But the point is that if there's something physical that can be recognized, is there something like that?
Depressed. We're all depressed. We don't want to go to work in the morning.
Yeah, exactly.
No, no, uh, Amitabh ji, but if you don't feel like going every day for at least 15 days, you need to look at it. If you, if you have one thought of, of dying, you need to
<laughs> Only 15.
Just 15?
screen, you need to screen yourself for depression.
No more?
Sir, it, it would be very shocking to understand that if you screen people for depression, approximately 1 out of 6, 1 out of 5 people are depressed. They may need some counseling, they may need some help. But exercise is an antidepressant which is being underestimated.
Right.
Yoga is an antidepressant which is being underestimated. Mild, moderate depression, you need to do other things. But when there's a fracture of the
So all of you have had it.
स्वागत है आपका स्वच्छताग्रह में। अब टेक्नोलॉजी और स्वास्थ्य, इनके बीच
आपको इसी के साथ साथ हम बताना चाहेंगे कि किस तरह से अमिताभ बच्चन जो हैं स्वच्छताग्रह कैंपेन को लेकर जब बात करते नजर आए तो वहां पर अमिताभ ने अपनी तरफ से भी बात रखी। स्वच्छता को लेकर, देश में फैलने वाली बीमारियों को लेकर उन्होंने अपनी तरफ से तमाम इशारे किए। सुनिए अमिताभ बच्चन को, साथ में देखिए उनके reaction।
I can't hear you. Yeah. Yeah.
Go ahead mister Haasan.
So, uh, I always believe that, uh, be it Satyagraha or Swachh Bharat, it starts from inside. It has to be, uh, um, an individual attempt at, uh, working towards a la- larger cause. And I think when we talk about personal hygiene, we've got gone right inside every Indian. And, uh, that matters for the country. A healthy Indian would also mean a healthy India. And, um, I congratulate this endeavor, and it is possible.
Mr. Amitabh Bachchan is here. Maybe you would like to ask a question.
Kamal, this is Amitabh here.
And, uh,
Hello, how are you? Thank you so much for being with us, Kamal, and uh, you know, lending your time to this very worthy cause.
namaste ji, namaste.
Uh, we've been talking a lot about uh, cleanliness, and uh, uh, some of our panelists here and me were talking about, you know, the generation of oxygen. And trees were one of the subjects that came up. They grow more trees, and we need the oxygen. But perhaps one of the things that, you know, Sati, you maybe you'd like to, is that the, the, the generation of oxygen apparently is larger from the oceans than in comparison with the trees. So what are we doing about that?
बात अगर की जाए अमिताभ बच्चन और बॉलीवुड स्टार्स के बीच बॉन्डिंग की, तो इस तरह की कंपेन में जब अमिताभ बच्चन हिस्सा लेते हैं तो वहां पर बॉलीवुड एक्टर्स भी अमिताभ बच्चन को देखकर वहां उनका सम्मान करते हैं। बुढ़ापे की उम्र में अमिताभ बच्चन को काफ़ी तकलीफ हो रही थी बैठे रहने में, लेकिन घंटों तक इस कंपेन के हिस्सा बने रहे अमिताभ बच्चन। तकलीफ सहते हुए वो वहां पहुंचे जहां पर सिद्धार्थ मल्होत्रा भी पहुंचे। सिद्धार्थ मल्होत्रा ने अमिताभ बच्चन की तारीफ की, साथ ही साथ वहां पर हुए तमाम सवालों का जवाब भी दिया। इस तरह से स्वच्छता की ओर देश को लेकर जाना है, भारत को कैसे नीट एंड क्लीन बनाना है, इस पर सिद्धार्थ मल्होत्रा ने अमिताभ बच्चन के नक्शे कदम चलते हुए क्या-क्या कहा और किस तरह से अमिताभ बच्चन यहाँ पर बड़प्पन दिखाते नजर आए और किस तरह से इस खास मौके का आनंद लेते नजर आए अमिताभ, आइए देखते हैं इस खास वीडियो में।
ज़बरदस्त मसले की कि हम लोग खुद कितने स्वस्थ हैं, हेल्थ और फिटनेस पर कितना ध्यान देता है ये देश, ये एक चर्चा रहेगा। और हम बात करेंगे हेल्थ बॉन्ड्स की भी, जो एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। लेकिन उससे पहले मैं स्वागत करना चाहता हूं सिद्धार्थ मल्होत्रा का। सिद्धार्थ, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहता हूं, जब ये हम ये शब्द इस्तेमाल करते हैं स्वस्थ, तो स्वस्थ के मायने क्या है?
जी जी,
मैं सुबह से हर किसी से ये पूछ रहा हूं कि आप परिभाषा बताइए स्वस्थ शब्द की, क्योंकि स्वस्थ की परिभाषा लोगों के लिए अलग-अलग है। आपके लिए क्या है?
बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा, I think हर किसी के लिए एक अलग-अलग मीनिंग होता है स्वस्थ का। I think मैं खुद पर्सनली अगर देखूं तो एक होलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो मेंटल हेल्थ हो, फिजिकल हेल्थ हो, आपकी डाइट हो, आपके मूड्स हो, आपकी एफिशिएंसी हो, I look at, मैं देखता हूँ इस, इस, इस बॉडी को एक, एक मशीन की तरह, जो I think is one of the best machine in the world. It can function and, and heal itself in the most amazing way. तो I think इसको आप uh, जिस एफिशिएंट तरीके से इस्तेमाल करें, correct rest, correct movement, activities, correct diet, तो I think इसके बहुत सारे पहलू हैं, uh, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। Uh, हम तो इस बिजनेस में हैं और I think यहाँ पे अभी मैं uh, बच्चन साहब के साथ में बैठा हूँ, तो I think he is a true example of somebody who's extremely fit and agile and active, uh, mentally.
I was just asking him what exercise he does.
Absolutely, मतलब sir is doing uh, more movies.
You won't be able to follow it, Pranay. Forget about it.
I won't try.
Sir is, sir is on television uh, in every second ad, doing more movies than all of us. Uh, sir is on KBC, and then he's taking out, uh, you know, such.
He hasn't left the stage since morning.
Exactly. He's taken out time to, to such a wonderful cause today. So, sir, you're a true inspiration, and thank you so much for inspiring all of us.
Thank you so much.
And uh, yeah, I think it's a very holistic way of uh, mental, physical health. It's not simply going to the gym. Uh, आप आउटडोर एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं। आप uh, को I think basically बस एक फिजिकल रूटीन चाहिए, जितना आप घर पे ना बैठे। I mean हम I think uh, जो मेरा पूरा प्रोफेशन है base, I get my income from the screen, but my basic worry is that people are nowadays spending too much time, you know, looking at the screen and not getting out or missing out on, on sunlight, on, on outdoor activities. So I think uh, जितना आप डिटॉक्स uh, करें पर डे अपने स्क्रीन से, uh, अपने टीवी से या, या अपने डिवाइसेस से, वो आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा। एंड
लेकिन फिर लोग आपको कैसे देखेंगे?
वही जैसा कि मैंने कहा, ये मैं शायद अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार रहा हूँ, बट uh, उनकी सेहत के लिए अगर मैं देखूँ तो आपको कुछ मिनट या कुछ घंटों you know पूरे दिन में निकालने पड़ेंगे कि आप अपने डिवाइस से दूर रहें, you know सिर्फ मेंटली uh, अपने साथ रहें, कुछ एक्टिविटी करें, आपकी body you know different mood से जाएं, you sweat a lot, you know you detox when you are sweating, you know you relax when you go for a cardio.
But it's true. Very
Uh, sports, I think sports is a wonderful uh, medium to experience everything in life. You know, आप एक फुटबॉल मैच खेलते हैं तो उसमें आपको सारे इमोशन जो आप I think अपनी ज़िंदगी में देखेंगे आपको मिल जाते हैं, चाहे वो एंगर हो, चाहे वो थकान हो, चाहे वो you know exuberance when you score a goal, team work हो।
teamwork.
तो I think sports is a great medium. अगर हम अब सब अपने दोस्तों के साथ या परिवार वालों के साथ कुछ खेल पाएँ रोज़, वो हमको डेफिनेटली हेल्दी और हैप्पी रखेगा।
Okay. Uh, Swati, now we want to focus on the health bonds, right? So if you could first uh, introduce what health bonds are for those who don't know, and then maybe take forward a conversation.
Well, I think uh, the best introduction can come from RB, and I think uh, Ravi tried hard to <laughs> explain it to me, so I'm going to throw it back to him.
Yes.
So Ravi, why don't you explain the health bonds? Because I have to say you do it a lot better than I could, translating your words.
Okay. So, <clears throat> this is a uh, brief history behind the bonds before I, you know, tell you more, uh, you know, download on that.
So we are working, uh, in the, across six thousand, uh, six lakh fifty thousand schools across India. Uh, we were reached out by the Chief Minister of Uttar Pradesh to put something together so that, you know, Uttar Pradesh, Uttar Pradesh as a state comes up in the overall, uh, Human Development Index. And, uh, he said, like, I want to have something which is more impact-based. Uh, so, you know, generally you sign the checks and you give it to the NGOs, and the uh, civil society organization said, like, you know, can we try and test something? And we said, definitely, we can look into that. Uh, that was the first, you know, first conversation we had with him around six months back. And then from there, like, uh, we started getting the regular, you know, follow-up calls from him, and, uh, you know, we started working together with, uh, EY, with the USAID, and we thought, like, you know, let, let's put a structure together where we get the co-investments, uh, from the other partners, and we put a result framework in place to reduce the infant mortality, to strengthen the work, uh, on the neonatal health from 0 to 28 days.
Yeah.
On the top of that, like, we thought, like, we, we did a lot of, uh, review of literature, and we found, uh, as per the WHO 7-point plan, the most <coughs> critical thing is hand washing.
तो सुना आपने अमिताभ बच्चन ने क्या क्या कहा। साथ ही में सिद्धार्थ मल्होत्रा, बिल्कुल अमिताभ बच्चन के नक्शे कदम चलते हुए सिद्धार्थ मल्होत्रा ने भी स्वच्छ भारत को लेकर अपनी तरफ से पूरी तरह से जागरूक करने की कोशिश की। मेगास्टार अमिताभ बच्चन ने इस मौके पर खुद को अपनी तकलीफ भूलकर पूरी तरह से अलर्ट रखा। वहां की मौजूदगी अमिताभ बच्चन की सबसे खास रही। आपको बता दें, अमिताभ बच्चन को फिर से एक तकलीफ हुई है, उनके दाढ़ में प्रॉब्लम आ गई है, जिसकी वजह से अमिताभ काफी परेशान रहे हैं। इसके बावजूद अपने शो क्विज शो कौन बनेगा करोड़पति में अमिताभ बच्चन लगातार नजर आ रहे हैं। ये शो अक्टूबर के महीने तक चलेगा, नवंबर में ये शो ऑफ एयर हो जाएगा। इसके लिए अमिताभ बच्चन दिन रात शूटिंग के वक्त व्यस्त नजर आते हैं और इसी कारण वो रेस्ट नहीं कर पाते और इसी वजह से ही अमिताभ बच्चन को अपनी तकलीफ को अपने तक रखने की आदत हो गई है। तो अमिताभ बच्चन के बारे में हमने कुछ खास बातें आज इस प्रोग्राम के जरिए आप तक पहुंचाई है। साथ में सिद्धार्थ मल्होत्रा ने अमिताभ के साथ बैठकर किस तरह से जुगलबंदी की और साथ ही साथ लोगों को जागरूक किया है स्वच्छता की ओर, भारत को स्वस्थ बनाने की ओर, ये भी हमने आपको बताया। वक्त हो चला है आपसे फिलहाल यहीं पर इजाजत लेने का। लौटेंगे जल्द ऐसी ही फिल्मी सितारों की तमाम अपडेट्स बॉलीवुड गलियारों से लेकर फिल्मी दुनिया से लेकर आप तक पहुंचाने के लिए। देखते रहें next9news और जुड़े रहें हर खबर के साथ। नमस्कार।